नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि दीशाइन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, दीशाइन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और दीशाइन टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स ह को सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि दीशाइन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए, दीशाइन एक ब्रैंड नेम है, दीशाइन टैबलेट के अंदर सौर्ट कमपोजिशन कॉलेकैलसिफेरोल 60,000 इंटिनाशनल यूनित होता है, विटामिन विटामिन D3 को पॉलेकैलसिफेरोल के नाम से भी जाना जाता है, दीशाइन टैबलेट का उप्योग शरीर में विटामिन D की कमी को दूर करने के लिए किया जाता है, विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है, शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है, जिसकी वज़ा से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है, हमारे शरीर में दातों और हड्डियों को मजबूर बनाए रखने के लिए कैल्शियम के साथ साथ विटामिन D भी बहुत ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्डियों और दातों में स्टोर होता है, और बचा हुआ 1% हमारे ब्लड में होता है, जब हमारे ब्लड में कैल्शियम की कमी हो जाती है, तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वज़ केल्शियम, और विटामिन की कमी की वजह से, डांतों की जड़े कम्जोर हो जाती है और दानत भंगुर होकर तूटने लगते है ,ई चोते बच्चों में केल्शियम की कमी होने पर उनके दांतों को निकलने में देरी हो सकती है, या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है और शरीर में कैल्शियम और वितामिन D की कमी होने पर शरीर की हड्डियों और जोरों में दर्थ रहने की समस्या भी हो सकती है इसके अलावा ओस्टियो मालेसिया होने पर ओस्टियो पोरोसिस होने पर या बच्चों में रिकेट्स होने पर भी डॉक्टर दीशाइन टैबलेट को लेने की सला दे सकता है रिकेट्स होने पर बच्चों की हड्डिया कमजोर होकर तेरी मेरी हो जाती है और ओस्टियोमालिसिया होने पर हड्डिया कमजोर हो जाती है और शरीर के जोडों हड्डियों व मासपेशियों में दर्थ रहने की समस्या हो जाती है किडनी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में कैल्शियम और विटामिन दी की कमी को होने से रोकने के लिए भी डॉक्टर दीशाइन टैबलेट को लेने की सलाह दे सकते हैं मा का दूद पीने वाले छोटे बच्चों में विटामिन दी की कमी हो सकती है क्योंकि मा के दूद में विटामिन D की मात्रा बहुत कम होती है इसलिए मा का दूद पीने वाले बच्चों में विटामिन D की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्तर विटामिन D और कैलशियम की जॉप्स दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या विडियो को लाईक करना वा चैनल को सबस्क्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो सही दोज में DShine टैबलेट को लेने पर ज्यादा तर व्यक्तियों में DShine टैबलेट की वज़ग से कोई साइड इफेक्स नहीं होते है लेकिन यदि किसी व्यक्ति को D-Shine टैबलेट को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। ज्याधा दोज में D-Shine टैबलेट को लेने की वज़ से शरीर में वितामिन D और कैलशियम का स्तर अधिख हो सकता है. अब हम दिसकस करेंगे की D-Shine टैबलेट को कैसे लेना रिखमेंडेड होता है. दीशाइन टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है दीशाइन टैबलेट एक चुइबल टैबलेट है इसलिए दीशाइन टैबलेट को मुँ में निगलने से पहले अच्छी तरह से चबा लेना चाहिए दीशाइन दूद्ध या पानी के साथ लिया जा सकता है लेकिन डीशाइन टैबलेट को शाम के समय दूद्ध के साथ लेना ज्यादा अच्छा होता है आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर डीशाइन टैबलेट को सब्ता में केवल एक बार ही लेन की सलाह देते हैं और 6 महिने तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं डीशाइन टैबलेट की डोज उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको डीशाइन टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वार बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की डीशाइन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए डीशाइन टैबलेट को लेने के बाद यदि आप लैबोरेटरी में कोलिस्ट्रॉल की जाच करवाते हैं तो कोलिस्ट्रॉल टेस् स्तनपान करा रही महिलाओं को कम डोज में विटामिन D के सप्लिमेंट्स लेने की सला दे सकता है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए डीशाइन टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यव